स्टूडेंट, अब हम इस चैप्टर में आगे DROUGHTS के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसको सूखा या फिर अनावृष्टि के नाम से भी हम जानते हैं। जैसा कि आप सारे लोग जानते हैं कि सूखा कब आता है, जब पानी की कमी, जब भी किसी भी प्रकार से पानी की कमी हो जाती है, या तो वो महाद्वीप में जो पानी है उसमें पानी की कमी हो जाए, या तो ओशियंस में पानी की कमी हो जाए, या जो ग्लेशियर्स हैं जिनके थ्रू जो नदियाँ होती हैं उनमें पानी की कमी हो जाए, किसी भी प्रकार की जो से जो पानी की कमी होती है वो बाद में चल के एक विकराल रूप धारण कर लेती है, जिसको हम सूखा या फिर अनावृष्टि के नाम से जानते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे हमारे वहाँ पृथ्वी का जितना भी जल है उसका 97 परसेंट समुद्रों में, सागरों में, नदियों में भरा है और 2 परसेंट जो है वो हिम नदियों में भरा हुआ है और 0.62 परसेंट भूमि के अंदर एक्यूफर के फॉर्म में है, ठीक है। और 0.8 परसेंट जो वाटर है वो सरफेस वाटर है, ठीक है। इस प्रकार से जो भी 100 परसेंट वाटर है वो किसी ना किसी तरीके से क्या होता है, पानी ना बरसने की वजह से या लंबे टाइम से जो धूप है, जो सूर्य की किरणें हैं वो ज़्यादा पड़ने की वजह से भी इस तरह की विपत्ति आती है, ठीक है। एक्चुअली ये होता कब है, तो जो हमारा मिड मौसम होता है, मिड वेदर होता है, मई टू अक्टूबर, मई टू अक्टूबर ये चार महीने क्या होती हैं, वर्षा काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा होती है, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है, ऐसे रीजन में वर्षा ना होने की वजह से, वर्षा ना होने की वजह से जो हमारे खेत होते हैं वो सूखने लगते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, खेत सूखने की वजह से सूखा पड़ने की संभावना बढ़ जाती है। जो हमारा मॉइस्चर इंडेक्स होता है, जो हमारा इवेपोरेशन लॉस होता है, कई सारे रीजन है, मॉइस्चर में कमी आ जाती है, हमारा जो पानी है वो पानी ना बरसने की वजह से पानी सूखने लगता है, धूप की वजह से पानी सूखने लगता है, ज़मीनों पे पपड़ी पड़ जाती है, ठीक है। तो ये सारे हमारे जो रीजंस हैं ये सब सूखे के लिए क्या है, प्रभावित हैं, ठीक है। अब बात आती है कि सूखा क्षेत्र की हम पहचान कैसे करेंगे, तो इसकी जो पहचान है हम मॉइस्चर इंडेक्स के आधार पे करते हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते हैं किसी भी चीज़ में जो वाटर का कंटेंट होता है वो मॉइस्चर कंटेंट कहलाता है, ठीक है। किसी भी चीज़ में पानी की जो उपस्थिति होती है हम उसको मॉइस्चर कहते हैं, ठीक है। तो मॉइस्चर का एक इंडेक्स है जिसको मॉइस्चर इंडेक्स कहते हैं और हम अलग-अलग मॉइस्चर इंडेक्स है उस पर हम देखते हैं। तो सबसे पहले आता है शुष्क के बारे में, जिसको एरिड बोलते हैं, ठीक है। इसका जो क्षेत्रफल होता है वो 90.6% होता है और इसका जो मॉइस्चर इंडेक्स होता है ये माइनस में 16.67 होता है, ठीक है। उसके बाद आता है सेमी एरिड। सेमी एरिड में 37% होता है और ये माइनस सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन से लेके minus thirty three point three three होता है। उसके बाद आता है शुष्क उप आर्द्र, जिसको बोलते हैं ड्राई सब ह्यूमिड। ये आपका 21.1% क्षेत्रफल में होता है और ये जीरो से लेके minus thirteen three point three होता है। उसके बाद आता है मॉइस्ट सब ह्यूमिड, ठीक है, जिसको नम उप आर्द्र कहते हैं। ये दस परसेंट, दस दशमलव दो परसेंट के एरिए में होता है और ये जीरो से लेके टू पॉइंट जीरो तक होता है पॉजिटिव में। उसके बाद आता है ह्यूमिड। ह्यूमिड जिसकी मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, ये हमारा काफ़ी मेन होता है, ये हमारा होता है बीस से लेके लगभग हंड्रेड परसेंट तक, ठीक है। उसके बाद आता है प्री ह्यूमिड, ये हमारा सौ से अधिक होता है, ठीक है। तो ये आपका कंटेंट रहा, ये आपका इंडेक्स रहा, इसके आधार पर भी होता है। अब आता है अनावृष्टि के प्रकार, तो ये मेनली चार प्रकार के होते हैं, अनावृष्टि चार या पांच प्रकार के होते हैं, ठीक है। इसमें हम मेन मेन के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आता है मेट्रोलॉजिकल ड्राट, जिसको बोलते हैं मौसमी सूखा। मौसमी सूखा क्या होता है, ऐसे दिनों में बारिश नहीं होती है या फिर जो आपका एवरेज वाटर का रेट रहता है उससे कम बारिश होती है, तो ये क्या होता है, ये मौसमी सूखा कहलाता है। उसके बाद होता है हाइड्रोलॉजिकल, जब किसी विशेष अवधि में, किसी विशेष पीरियड में जो हमारे जल के स्रोत हैं उनमें किसी भी प्रकार से पानी सूख जाती है या पानी की कमी हो जाती है, तो हम उसको बोलते हैं हाइड्रोलॉजिकल ड्राट। तीसरा आता है एग्रीकल्चरल, इसमें क्या होता है, मौसमी सूखा और जलीय सूखा, ये दोनों का क्या होता है, मिक्सचर होता है, यानी मेट्रोलॉजिकल और हाइड्रोलॉजिकल को अगर हम मिला देते हैं तो ये दोनों क्या होता है, एग्रीकल्चरल सूखा होता है, ठीक है ना। अब बात आगे आती है कि इसका मिनिमाइजेशन किस तरह करें, ठीक है, इसको निपटने के लिए क्या क्या उपाय हैं या फिर इसका मिनिमाइजेशन इसको कम किस तरह कर सकते हैं। तो सबसे पहले आता है एग्रीकल्चरल के लिए, किसानों के लिए। तो इसका सबसे बढ़िया उपाय है कि जो इरिगेशन है, हम कैनाल के थ्रू अपना इरिगेशन कर सकते हैं। दूसरा, हम अपने छतों पे या फिर खेतों में परकोलेशन कर सकते हैं, परकोलेट करके वाटर को कलेक्ट कर सकते हैं। परकोलेट क्या होता है, एक रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम होता है, हम अपने खेतों में गड्ढा बना देते हैं जिससे पानी को कलेक्ट कर लेते हैं और समय आने पे हम उस पानी को यूज करते हैं। और दूसरा विधि क्या है, इनफिल्ट्रेशन टैंक और वेल्स के वजह से हम क्या करते हैं, अपने ज़मीन पे गड्ढा बना देते हैं या फिर एक ऐसा जगह बना देते हैं कि जहाँ पे पानी आके इकट्ठा हो सके, ठीक है। और इनसे क्या होता है, इनसे पानी की काफ़ी ज़्यादा बचत होती है और पानी को फिर हम कभी भी यूज कर सकते हैं। फिर आगे आता, आगे आता है लोगों के लिए। तो लोगों के लिए भी क्या है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग को भी हम एज ए पोर्टेबल वाटर के रूप में यूज़ ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है पशुओं के लिए चारा की व्यवस्था करना, ठीक है। फिर आता है लोगों की आवश्यकता और खाद्य वस्तुएं उचित दाम पे प्रदान करना, ठीक है। ये सब इसके निपटने के तरीके हैं कि अगर इस तरह से हम करेंगे तो इससे हम निपट सकते हैं, ठीक है ना। और जो भी लोग गांव में रहते हैं, तालाब में रहते हैं, जिनके पास पानी की कमी हो गई है, उनकी मदद करके, ठीक है। अब प्रशासन इसमें क्या करती है, प्रशासन रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो संस्थाएं हैं उनसे उनसे उनको ऑर्डर देती है, उनसे रिक्वेस्ट करती है कि आप इसमें जिस भी प्रकार से मदद कर पा रहे हैं मदद करें, और जितने भी गांव हैं, जितने भी शहर हैं, जहाँ पे भी ये पॉसिबल है, इस सिस्टम को वहाँ पे इम्प्लीमेंट करें। अब बात आती है कि सूखा क्षेत्र में जैसे कि जो तालाब है, पोखरे हैं, उनकी अधिक से अधिक खुदाई करवाया जाए, ठीक है, अधिक से अधिक उनका एक्सकवेशन करवाया जाए और जिससे कि वहाँ पे पानी ज़्यादा से ज़्यादा कलेक्ट हो सके, ठीक है। किसान अपने खेत में जो पोखरे हैं और ये जो पॉन्ड्स हैं, इनको खोदने के लिए गवर्नमेंट को क्या करे, अनुमति प्रदान करे, ठीक है। और क्या किया जाए, नए नए नहर लाया जाए, सरकारी योजना से नलकूप लगवाया जाए, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे किसानों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि जो ये <clears throat> Pond's होंगे या इनके थ्रू क्या होगा, फिर बाद में हम इनको एज ए इरिगेशन के रूप में ही इनको यूज़ लेंगे और इससे काफ़ी ज़्यादा हमको फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। अब हम आगे इसी में बढ़ते हैं LANDSLIDE के बारे में। काफ़ी छोटा टॉपिक ये भी है। LANDSLIDE आप लोग जानते हैं, LANDSLIDE का नाम है क्या है, भूस्खलन, भूस्खलन है, या फिर इसको स्लिपरी लैंड बोलते हैं। भूस्खलन में एक्चुअली होता क्या है, ये मेनली स्लोपी ग्राउंड पे होता है। ये मेनली ऐसे ग्राउंड पे होता है जैसे कोई स्लोपी ग्राउंड है, ठीक है ना, इस तरह का स्लोपी ग्राउंड है। तो स्लोपी ग्राउंड में क्या होता है, यहाँ पे मेनली पहाड़ी इलाकों में क्या होता है, स्लोपी ग्राउंड होते हैं, पहाड़ी इलाकों में काफ़ी ज़्यादा स्लोपी ग्राउंड होते हैं। तो इनमें क्या होता है, इनमें कोहेजन काफ़ी कम पाया जाता है। इस तरीके के रॉक्स में कोहेजन काफ़ी कम पाया जाता है, मतलब इनकी बॉन्डिंग काफ़ी कमज़ोर होती है। जब भी इनमें कोई केमिकल एक्टिंग, एक्शन होता है, केमिकल और फिजिकल एक्शन होता है, चूँकि ये आउटर इन्वायरमेंट में है तो लगातार इनमें क्या होता रहता है, पानी बरसता रहता है, गर्मी रहती है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे केमिकल और फिजिकल एक्शन होते हैं, इनकी वजह से क्या होता है, ये अंदर से काफ़ी कमज़ोर हो जाता है और जैसे ही कुछ भी इम्पैक्ट इस पर पड़ता है तो ये टूट जाता है। तो यही जो हमारा प्रोसेस है, ये हमारा LANDSLIDE कहलाता है, ठीक है। LANDSLIDE के और भी काफ़ी ज़्यादा रीज़न है, ठीक है। नदी के किनारे के, को के कटने की वजह से LANDSLIDE होता है, अर्थक्वेक आने की वजह से LANDSLIDE होता है, ठीक है, ज्वार भाटा आने की वजह से LANDSLIDE होता है, ठीक है। और भी बहुत सारे इसके रीजन्स हैं, जैसे कि हम कहीं एटॉमिक टेस्ट कर, टेस्टिंग कर रहे हैं, एटॉमिक एक्सप्लोजन कर रहे हैं, बहुत सारे रीजन्स हैं, ठीक है। अब आगे आता है इसके सूचक, इंडिकेशंस ऑफ LANDSLIDE, ठीक है। इसके सूचक क्या क्या है, तो इसके निम्न कारक होते हैं, जैसे क्षेत्र भूमि का संतृप्त दिखाई पड़ना, ठीक है, भूमि में अकस्मात रिसन हो जाना, ठीक है, अगर कोई भूमि है उससे अचानक उसमें दरार आ गया है, उससे अचानक वाटर निकल रहा है, ठीक है, और वहाँ की जो मिट्टी है मिट्टी फूलने लग रही है, ठीक है, स-, जो सड़क है सड़क के किनारे किनारे जो शोल्डर लगा होता है उस शोल्डर का धंसना, जो कंक्रीट के फर्श है उनमें दरार पड़ जाना, ठीक है, जो टेलीफोन और बिजली के बिल हैं उनका क्या कर जाना, उनका सेटल डाउन हो जाना या फिर उनमें सेटलमेंट हो जाना, बिल्डिंग के फाउंडेशन में सेटलमेंट हो जाना, ये सारे रीजंस जो हैं, ये सारे रीजंस जो हैं, ये सारे रीजंस इंडिकेट करते हैं LANDSLIDE को। अब आता है भूस्खलन के कारण क्या है। भूस्खलन के वैसे तो बहुत सारे कारण हैं जो कि हम इस छोटे से ड्यूरेशन में नहीं पढ़ सकते हैं, फिर भी हम कुछ मेन चीज़ों के बारे में आपको बताते हैं। सबसे पहले है भू संरचना संबंधी। जैसे कि हम जानते हैं जो हमारे प्लेट्स के अंदर, हमारे पृथ्वी के अंदर बहुत सारे तरह के टेक्टोनिक प्लेट्स होते हैं, तो टेक्टोनिक प्लेट्स के वजह से भी इस प्रकार की दिक्कत आती है। दूसरी होती है भू संबंधी स्थिति। हम जानते हैं हमारे पृथ्वी के अंदर बहुत सारे केमिकल और फिजिकल एक्शन होते रहते हैं, जिसके फलस्वरूप क्या है, बहुत सारे फॉल्ट्स, बहुत सारे दरारें उत्पन्न होती हैं, ठीक है। वो भूकंप के सिस्मिक वेव की वजह से भी हो सकता है, वो अंदर लावा और मैग्मा के फटने की वजह से भी हो सकता है, और बहुत सारे रीजन्स हैं। कभी किसी जगह भारी जल भर जाता है, फिर भारी वर्षा हो जाती है, उस वजह से भी क्या होता है, वहाँ पे छोटे-छोटे परकोलेशन बन जाते हैं, या फिर नंबर वाटर का जो ज़्यादा अमाउंट है वो ज़्यादा इन्फिल्ट्रेट कर जाता है, उसकी वजह से भी दिक्कत होता है। बहुत सारे फिजिकल रीज़न भी हैं, ठीक है ना। फिजिकल रीज़न में क्या आ जाएगा कि बहुत ज़्यादा मात्रा में बर्फ़ का पिघल जाना, उस ज़मीन पे किसी ज़्यादा प्रेशर का पड़ जाना, कुछ मानव रहित कारण है जो हम आपको जैसे पिछली बार भी बता चुके हैं। किसी भी स्लोपी, जब बहुत ज़्यादा स्लोपी ग्राउंड पे अगर हम कोई कंस्ट्रक्शन करते हैं तो भी ये ये भूस्खलन का रीज़न हो जाता है, ठीक है। और अगर हम किसी पहाड़ में एटॉमिक एक्सप्लोजन कर रहे हैं तो ये सारे इसके रीज़न होते हैं, ठीक है। अब आगे आता है कि इसके ऊपर उप, इससे बचाने के लिए क्या-क्या इसके कारण हो सकते हैं, ठीक है ना, क्या-क्या इसके उपाय हो सकते हैं, इससे बचने के लिए क्या-क्या इसके उपाय हैं, मिटिगेशंस, क्या-क्या हम स्ट्रेटजी बता बनाएं कि इससे हम निपट सकते हैं। तो सबसे पहले क्या है कि पृथ्वी में के अंदर इन्फिल्ट्रेशन को रोकना चाहिए। एक सीमा तक तो इन्फिल्ट्रेशन सही है, लेकिन उसके बाद बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। रिफॉरेस्टेशन को हमको कम से कम करना चाहिए, हमको ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना चाहिए, पेड़ों को कम काटना चाहिए। इससे क्या होता है, इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है और ज़मीन जो पेड़ की जड़ें होती हैं वो ज़मीन को क्या करती है, वो ज़्यादा कोहेसिव बनाती है, ठीक है। कभी भी हमको जो सिंचाई करनी चाहिए वो ढालों पे नहीं करनी चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद बहुत सारे इसमें और भी टॉपिक्स हैं, बहुत सारे चीज़ हैं। जब भी हम अपने फाउंडेशन को बनाएं या, या फिर अगर हम ऐसे किसी स्लोपिंग ग्राउंड पे घर बना रहे हैं तो वहाँ पे स्लोपिंग ग्राउंड पे जो घर बना रहे हैं उसको हम काफ़ी अच्छे से बनाएं, ठीक है। वहाँ पे जो फाउंडेशन है वहाँ पे हम हर एक प्रकार से पाइलिंग दे ही दें, ठीक है ना। उसके बाद बात बात आती है कि अगर हम किसी अर्थक्वेक जोन में अपना घर बना रहे हैं तो वहाँ पे हम सीयर वाल्स का प्रयोग करें। सीयर वाल से क्या होगा, सीयर वाल हो गया, डायाफ्राम हो गया, डैम्पर्स हो गया। सीयर वाल मतलब अर्थक्वेक के बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, उनका प्रयोग करें। उनके प्रयोग करने से क्या होगा, बिल्डिंग स्टेबल रहेगा, और जब बिल्डिंग स्टेबल रहेगा तो किसी भी प्रकार का इस तरह का कोई दिक्कत नहीं होगा। अब बात आ, आ जाती है कि इसका इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंट के द्वारा मॉनिटरिंग करना, इसका मॉनिटरिंग हम किस प्रकार कर सकते हैं, ठीक है। तो मॉनिटरिंग करने के लिए आप दोनों तरीके से कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट से भी कर सकते हैं, इसका विजुअल मॉनिटरिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि जो सॉयल होता है, सॉयल में पोर वाटर प्रेशर एक चीज़ होती है, एक टर्म होता है pore water pressure. Pore water pressure actually होता क्या है, तो, तो सॉयल का जो हमारा सॉयल का स्ट्रक्चर होता है, सॉयल के दो पार्टिकल्स के बीच में कुछ ना कुछ जगह होता है तो उनमें एयर और वाटर भरा होता है, ठीक है ना। तो अगर अच्छे से कंपैक्शन नहीं हुआ है तो उसमें एयर रहेगा, अच्छे से कंसोलिडेशन नहीं है तो उसमें वाटर रहेगा। इन्हीं तो ये हंड्रेड परसेंट तो पॉसिबल नहीं है, थोड़ा ना थोड़ा तो रह जाता है। तो इन्हीं के थ्रू जो वाटर है, इन्हीं के थ्रू जो वाटर का सर्कुलेशन होता है या वाटर का जो प्रेशर बढ़ता है या कम होता है, यही हमारा पोर वाटर प्रेशर कराता है। और पोर वाटर प्रेशर ही हमारा हर जगह सेटलमेंट का रीजन होता है। और सेटलमेंट को सही करने के लिए हम कंसोलिडेशन को यूज करते हैं। लेकिन कंसोलिडेशन एक इतना लंबा प्रोसेस है कि इसमें सौ साल, दो सौ, तीन, तीन सौ साल भी लग सकते हैं। इसी वजह से हम कंसोलिडेशन तो टोटली नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम पोर वाटर प्रेशर से बच सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे जगह हम टोटल स्टेशन की मदद ले सकते हैं, घरों में ऑटोमेटिक रेन गेज का प्रयोग कर सकते हैं, पीजियोमेट्रिक का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, एक्सटेंट मीटर का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, और बहुत सारे ऐसे सेंसर्स लगा सकते हैं जिससे हमारे दीवार में अगर कोई क्रैक होती है या कोई डिफ्लेक्शन होती है तो हम उसको बहुत आसानी से मेज़र कर ले जाएँ, ठीक है। अब बात आती है कि भारत में पिछले कुछ गत वर्षों में कहाँ कहाँ लैंडस्लाइड आए हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं ये मेनली पहाड़ी इलाकों में ही अकर होता है, जैसे नैनीताल हो गया, ठीक है, नैनीताल में आप देख सकते हैं, ठीक है, नानक सागर में बाँध फट गया था, दारचूला का हुआ था, ठीक है, उत्तरकाशी में हुआ था, उत्तराखंड में बहुत सारे घटनाएं होते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया ये पहाड़ी इलाकों में क्या करते हैं, ज़्यादा अकर करते हैं, ठीक है। ओके स्टूडेंट, इस तरह से हमारा टॉपिक खत्म होता है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे हिमस्खलन के बारे में। Okay, thank you.